कभी कभी फ्रेंड्स क्या होता है कि हमारा बच्चा पतली पॉटी करने लग जाता है। अब हम माँ को बहुत ज़्यादा टेंशन होने लगती है, क्योंकि बच्चा जब पतली पॉटी करता है तो बच्चे को थकान, कमजोरी जैसी प्रॉब्लम होने लग जाती है। बच्चा पतली पॉटी कुछ रीज़न की वजह से करता है, जैसे कि बच्चे को अगर इन्फेक्शन हो गया है पेट में, फूड पॉइजनिंग हो गई है बच्चे को, या अपच की दिक्कत हो गई है बच्चे को, तो इस वजह से क्या होता है कि बच्चा पतली पॉटी करना स्टार्ट कर देता है। तो अगर आपका बच्चा भी पतली पॉटी कर रहा है तो आपको ऐसे में क्या करना चाहिए तुरंत, वही आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें और अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल ना करें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें इसी तरीके की डेली हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए। तो मैं हूं आप सभी के साथ रेशु, स्टार्ट करते हैं आज का नया वीडियो। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज, अगर आपका बच्चा छह महीने से छोटा है और बच्चे को पतली पॉटी हो रही है तो एक डाउट आपके मन में रहता है कि बच्चे को अगर दूध पिलाएंगे तो ऐसा नहीं बच्चा और ज्यादा पॉटी करने लगे। तो नहीं, छह महीने से छोटा बच्चा है तो फिर आप बच्चे को क्या खिलाओगे ऐसे में? कुछ भी नहीं, क्योंकि ऑप्शन ही नहीं है। बच्चे को छह महीने से पहले आपको कुछ खिलाना ही नहीं चाहिए। तो ऐसे में केवल और केवल आपको अपना दूध ही बच्चे को पिलाना है। ये डाउट बिल्कुल भी माइंड में नहीं रखना है कि दस्त में क्या बच्चे को दूध पिला सकते हैं। तो हाँ जी, आप बच्चे को दस्त में दूध पिला सकते हो, अपना ब्रेस्ट मिल्क बच्चे को दे सकते हो। लेकिन अगर बच्चा फार्मूला मिल्क पे है तो आप बच्चे को फार्मूला मिल्क भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आपको लग रहा है कि बच्चे की पॉटी करना कम नहीं हो रहा है तो फिर आप जाके डॉक्टर को दिखाइए और डॉक्टर जो भी मेडिसिन देता है बच्चे को देने के लिए वो आप टाइम टू टाइम देते रहिए, बच्चा एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट, अगर आपका बच्चा सिक्स मंथ प्लस है, मतलब छह महीने का हो चुका है, तो ऐसे में फिर आपको बच्चे को कुछ चीजें देनी चाहिए जिससे बच्चे की सर्द या पॉटी सही आने लगती है, बच्चा पतली पॉटी नहीं करता है। पहली चीज तो है केला आपको देना चाहिए। केला आप मैश करके बच्चे को दे सकते हो। तो केला क्या करता है, पॉटी को सही करने का काम करता है, बच्चे की पॉटी सही आने लगती है, पतली नहीं आती है। तो केला आप बच्चे को खिला सकते हो, अगर बच्चे को साथ में सर्दी जुकाम नहीं है तभी खिलाइए। दूसरी चीज है, आप बच्चे को चावल का पानी दे सकते हो। चावल आपने बनाए, उसके ऊपर का पकने के बाद जो पानी होता है वो निकाल के अलग से आप बच्चे को वो पिला दीजिए, तो ये भी हेल्प करेगा बच्चे की पॉटी सही करने में। तीसरा, आप बच्चे को दही या छाछ भी दे सकते हो, ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा बच्चे के लिए। नेक्स्ट, आप बच्चे को इलेक्ट्रल जो पाउडर आता है उसका भी घोल बनाकर बच्चे को पिलाते रहिए दिन में तीन से चार बार, एक एक दो दो चम्मच, क्योंकि दस्त लगने से मतलब पतली पॉटी आने से बच्चे के शरीर में पानी की कमी होने लगती है। ऐसे में इलेक्ट्रल पानी क्या करता है कि बच्चे के शरीर में पानी की कमी नहीं होने देता है। नेक्स्ट, आप बच्चे को नारियल पानी या जूस भी दे सकते हो, ये भी बच्चे के लिए अच्छा होता है। इन चीजों से बच्चा आपका सही पॉटी करना शुरू कर देगा। लेकिन छह महीने से छोटे बच्चे के लिए केवल एक ही ऑप्शन है, वो है आपका दूध, क्योंकि आपके दूध में ही बहुत सारी औषधि होती हैं बच्चे के लिए, तो इसीलिए केवल वही दीजिए आप। सो I friends, video अच्छा लगा होगा आप सभी को, काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा, तो एक लाइक करें, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें और भी फ्रेंड्स फैमिली में। Bye bye, thanks for watching.